स्वागत है आप सबका सवीताज की चिन में मैं बना रही हूँ आउले का चार और आउले के अचार बनाने के लिए मैंने आउले को पहले से वाइल कर लिया है और इसकी कली कली मैंने निकाल लिये और आउले को हलका सा मैंने दूप में सुखा लिया है इसका पानी सूप चुक जीरे साउप और मेथी को मैं रोस्ट कर लूगी इसे हल्का से रोष्ट करें ताकि इसकी नमी निप 2unun करता साउप को रोस्ट कर रही हूँ इसे भी हल्का से चला दें ताकि इसकी नमी निकल जाए और इससे अचार खराब नहीं होता है अब मैं मैथी को भूंगूंजूंगी मैथी को थोड़ा जादा रोस्ट करें ताकि इसका कड़वा पन कम हो जाए अब मैं सौंप और जीरे को ग्राइड कर लूँगी अद्रक और लैसन को मैं मिक्सर में ग्राइड कर लूँगी अवला का चार बनाने के लिए मैं सबसे पहले कढ़ाई गर्म करूँगी गैस में अब मैं इसमें डालूँगी मस्टर्ड आइल आइल में सारे मसाले को मैं भूझ लूँगी इसमें मैं डालूँगी सबसे पहले अद्रक और लैसन का पेष्ट इसमें मैंने मैथी भी पीस लिए अद्रक और लैसन के पेष्ट को अच्छे से भूझेंगी इसे मैंने स्वात के लिए भी डाला है और साथ ही इसे मसाले की मात्रा बढ़ जाएगी इसलिए डाला है इसके साथ ही मैं डालूँगी एक मतर के दाने के वरावर हींग मैं डालूँगी इसमें अब यह अध्रक को अथिता से मैंने रोस्ट कर लिया है अध्रक लैसन के पेष्ट को अब मैं डालूँगी इसमें सौप का पाउडर अब मैं डालूँगी जीरे का पाउडर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें डालेंगे राई पीसी हुई राई है यह मैंने पीस ली थी अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी कलोंजी इससे अचार खराब नहीं होता और स्वाद भी बढ़ता है अब इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर लाल मिर्च है इसमें मैं डालूँगी बजार से लिया हुआ अचार का मशाला देखिए यह वाला अचार का मशाला मैंने लिया है आधे बाउल डाल दूँगी घर का और बजार का दोनों ही मसाले मिक्स करके मैं अचार बना रही हूं अब मैं डालूँगी आउले की कलियां इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी पैसे मिक्स करेंगे इसमें थोड़ा सा तेल मैं उपर से डाल ले हूं ताकि अच्छे तरीके से मिल जाए अब इसमें मैं टालूँगी स्वाद के अनुसार नमक अब मैंने गैस आप कर दी है अब मैं दीरे दीरे इसको मिक्स कर लूँगी अच्छे से यह अचार बनकर तईयार हो गया है बहुत ही टेश्टी अचार बना है बनकर बनकर तैयार है चटपटा और तीखा आउले काचार बहुत ही मस्त बना है, जवरजस्त बना है आउले काचार आप को मेरी रेशिपी कैसी लगी, आप इसे बना कर देखिए आपको भी यह अचार स्वाधिष्ट लगेगा और यदि मेरी रेशिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करिए शेयर करिए और मेरे चैनल पर फर्स टाइम आए हूँ तो इसे सब्सक्राइब करिए थैंक यू